हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे धनु राशि वालों के लिए एक से एक तीस अप्रैल 2024 कैसा रहने वाला है। इस महीने की भविष्यवाणी 100% सच होगी। कहाँ आपको लाभ मिलेगा, कहाँ आपको सावधान रहना चाहिए, क्या उपाय करना चाहिए अपने भविष्य में आगे बढ़ने के लिए, सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक, लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको सारी बातें समझ में आ जाए और उस उपाय को आप करके अपने भविष्य में आगे बढ़ें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही घंटी को जरूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। दोस्तों, हमारे मन में यह जिज्ञासा रहती है कि ना जाने आने वाला समय हमारे लिए कैसा रहेगा, इसलिए हमें राशिफल देखना जरूरी होता है। जब हम राशिफल देखते हैं तो इससे हमें पता चलता है कि आने वाला समय हमारा कैसा है, तो हम पहले ही सावधान हो जाते हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो को देर न करते हुए शुरू करती हूँ। आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, तभी जा कर के समझ में आएगा। मासिक राशिफल 2024 के अनुसार यह अप्रैल का महीना धनु राशि के जातकों के लिए मिले जुले परिणाम देने वाला रहेगा, लेकिन कुछ मामलों में आपको थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव की स्थितियां रहेगी, लेकिन व्यापार अच्छा स्थितियों में आगे बढ़ेगा और आपको मुस्कुराने का मौका देगा। खुद का स्वास्थ्य बिगड़ने की संभावना है और आपके परिवार के वरिष्ठ सदस्यों के स्वास्थ्य भी समस्याएं आ सकती है, इसलिए उनका भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के प्रति ध्यान रखना जरूरी होगा। विदेश यात्रा की संभावना बहुत कम है, लेकिन अपनों से प्रयास कर सकते हैं। परिवार का कोई सदस्य विदेश जाने में कामयाब हो सकता है। इस महीने वैसे यात्रा होने के अच्छे योग बनेंगे। प्रेम संबंधों के लिए समय अच्छा रहेगा। महीने का उत्तरार्ध कुछ कमजोर है, जबकि वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव के बावजूद प्रेम बना रहने की संभावना दिखाई देती है। परिवार वालों का हस्तक्षेप अपने निजी जीवन में थोड़ी समस्या उत्पन्न कर सकता है। विद्यार्थियों के लिए महीना अच्छा है। अपनी प्रतिभा को चमकाने का मौका दें, जी भरकर मेहनत करें, इससे आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे, आर्थिक लाभ भी होंगे और आपकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी हो जाएगी। करियर के दृष्टिकोण से यह अप्रैल का महीना उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। महीने की शुरुआत से ही केतु महाराज आपके दसम भाव में रहेंगे, जो आपके मन को भटकाते रहेंगे। आपके मन में संतुष्टि का भाव कम होगा। आपको लगेगा कि जो आपको मिल रहा है वह अपर्याप्त है, इसलिए अपनी नौकरी में बहुत सावधानी बरतें, क्योंकि आपकी गलती परेशानी खड़ी कर सकती है। महीने की शुरुआत में राहु, सूर्य और शुक्र चतुर्थ भाव में बैठकर दसम भाव को देखेंगे, जिससे बहुत सारी समस्याएं कार्य क्षेत्र में आपके सामने एक साथ आ सकती है। उन्हें एक चुनौती की भांति स्वीकार कर उनका सामना करें, तभी आप नौकरी में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे।
षष्ठ और एकादश भाव के स्वामी शुक्र चतुर्थ भाव में बैठे हैं, जिससे नौकरी में कठिन प्रयासों के बाद सुख प्राप्ति अर्थात लाभ के योग बन सकते हैं। आपको अपने क्षेत्र में किसी से भी नुकसान हो सकता है। व्यापार करने वाले सुकून की खबर मिल सकती है। आपका व्यापार उन्नति की राह पर चल रहा है और इसे आगे बढ़ने का मौका दें। अपने व्यापार में कुछ नए लोगों का समावेश करें। इसका मतलब यह है कि कुछ नए लोगों के साथ संपर्क स्थापित करें जो आपके व्यापार को आगे बढ़ाने में मदद करेंगे। ऐसा करने से आपका व्यापार और अधिक विस्तार पाएगा और आपको उन्नति प्रदान करेगा। यदि आपकी आर्थिक स्थिति को देखा जाए तो महीने की शुरुआत में बृहस्पति और बुध पंचम भाव में बैठकर आपके एकादश भाव को देखेंगे, जिससे आमदनी में कोई बड़ी बाधा नहीं आएगी। आपकी आमदनी सुचारू रूप से चलती रहेगी, आर्थिक लाभ होंगे। चौथे भाव में राहु सूर्य शुक्र के प्रभाव से घर में किसी बहुत आवश्यक काम के लिए या किसी परिजन की स्वास्थ्य समस्याएं के लिए धन व्यय करना पड़ सकता है। हालांकि 23 अप्रैल को मंगल के भी चतुर्थ भाव में आ जाने से और वहां से एकादश भाव पर दृष्टि डालने से आमदनी में और अच्छी बढ़ोतरी होने के योग बनेंगे। मेष राशि के सूर्य तेरह अप्रैल से पंचम भाव में आकर आपकी आमदनी का मार्ग प्रदर्शन करेंगे। सरकारी क्षेत्र से लाभ के योग बनेंगे। व्यापार में भी उत्तम धन लाभ होगा। इस प्रकार यह महीना आपकी आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ बनाने में मददगार बनेगा। मासिक राशिफल 2024 यही भविष्यवाणी करता है कि यह महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कुछ उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। तीसरे भाव में मंगल और शनि का प्रभाव होने तथा चतुर्थ भाव में राहु, सूर्य, शुक्र के प्रभाव होने से आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। आपको गले या कंधों में जकड़न या दर्द होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। आपका दाहिना कान भी प्रभावित हो सकता है। इसके साथ ही चतुर्थ भाव और सूर्य पर राहु का प्रभाव होने के कारण महीने के पूर्वार्ध में आपको अपने हृदय का ध्यान रखना चाहिए और कोई भी ऐसा कार्य ना करें जो आपके हृदय के लिए नुकसानदायक हो। महीने का उत्तरार्ध अपेक्षाकृत अनुकूल रहेगा तो अच्छा रहेगा। थोड़ा सेहत में सुधार देखने को मिल सकता है। तीसरे भाव में अकेले शनि महीने के उत्तरार्ध में सेहत को अच्छा बनाने में मदद करेंगे। यदि आप किसी प्रेम संबंध में हैं तो आपके लिए महीने का पूर्वार्ध बहुत अच्छा रहेगा। बृहस्पति और बुध के प्रभाव से आप अपने प्रेम जीवन का भरपूर लुत्फ लेंगे। आप और आपके परिजनों के बीच नज़दीकियां बढ़ेगी। आप एक दूसरे से ज्ञान धर्म की बातें बल्कि किसी तीर्थ स्थल पर घूमने भी जा सकते हैं। आपसी बातों को, विचारों का साझा करने से आप एक दूसरे के और निकट आएंगे और एक दूसरे को और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। हालांकि महीने के उत्तरार्ध में सूर्य अपनी उच्च राशि में मेष में तेरह अप्रैल को प्रवेश करेंगे, जो कि आपका पंचम भाव होगा और उससे पहले ही बुध चतुर्थ भाव में वापस लौट जाएंगे। तो बृहस्पति और सूर्य के प्रभाव से आपके प्रीतम प्रेमी को कोई बड़ा पद मिल सकता है।
यदि वह किसी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो इस दौरान उन्हें सरकारी नौकरी की प्राप्ति हो सकती है, जिससे आपको उन पर गर्व होगा और आपका रिश्ता और भी बेहतर हो जाएगा। यदि विवाहित जातकों की बात करें तो सप्तम भाव के स्वामी बुध महाराज वक्री अवस्था में पंचम भाव में रहेंगे, जिससे आप और आपके जीवन साथी के बीच प्रेम शब्दों में झलकेगा। एक दूसरे से प्यार भरी और समझदारी भरी बातें करेंगे, एक दूसरे का मार्गदर्शन करेंगे, अच्छे पति पत्नी के रूप में अपने जीवन को सुचारू रूप से व्यतीत कर, करेंगे। उसके बाद 9 अप्रैल को बुध वक्री अवस्था में चतुर्थ भाव में लौट जाएंगे और 13 तारीख को पंचम भाव में आएंगे और मंगल 23 तारीख को वक्री बुध महाराज के साथ चतुर्थ भाव में रहेंगे। इस दौरान वैवाहिक जीवन में तनाव और टकराव की स्थिति बन सकती है। आप और आपके जीवन साथी के बीच गृह कलेश हो सकता है, क्योंकि मंगल का चतुर्थ प्रभाव और बुध के साथ युक्ति संबंध अनुकूल नहीं रहेगा। जुबानी जंग हो सकती है, अहम का टकराव हो सकता है। इससे बचने के लिए वाद विवाद को बढ़ने से पहले ही रोक लें और थोड़ा शांत हो जाएं। परिवार के सदस्यों को अपने वैवाहिक जीवन में ज़्यादा हस्तक्षेप करने से रोकेंगे तो मामला सुलझ सकता है। यह महीना पारिवारिक तौर पर उतार चढ़ाव से भरा रहने की संभावना है। दूसरे भाव के स्वामी शनि महाराज कुंडली के तीसरे भाव में मंगल महाराज के साथ विराजमान रहकर पारिवारिक और कुटुंब के मामलों में समस्याएं उत्पन्न कर सकते हैं। आपसी संबंधों में तनाव और टकराव बढ़ेगा। आपकी वाणी में कड़वाहट बढ़ सकती है, जो आपको अपनों को चुभ सकती है और इससे आपके रिश्ते प्रभावित हो सकते हैं। भाई बहनों का जो है स्वास्थ्य समस्याएं और कुछ परेशानियां पीड़ित कर सकती है। ऐसी स्थिति में आपको उनका साथ देना चाहिए, क्योंकि यह आपका कर्तव्य भी है। महीने के उत्तरार्ध में जब मंगल मीन राशि में 23 अप्रैल को चले जाएंगे और अकेले शनिदेव तृतीय भाव में रहेंगे तो भाई बहनों का सुख मिलेगा और उनके साथ किसी यात्रा पर जाने की संभावना बनेगी। चतुर्थ भाव पूरे महीने पीड़ित रहने की संभावना है। चतुर्थ भाव में राहु, सूर्य और शुक्र एक साथ स्थित होंगे। यहाँ राहु का सूर्य ग्रहण दोष भी बनेगा, जिससे माता और पिता के स्वास्थ्य पर भी ग्रहण लग सकता है, इसलिए उनके स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें। तेरह अप्रैल को सूर्य के पंचम भाव में जाने से और मंगल के तेईस अप्रैल को चतुर्थ भाव में आ जाने से राहु मंगल अंगारक दोष के प्रभाव से भी पारिवारिक जीवन में अशांति रहेगी। परिजनों का स्वास्थ्य बिगड़ा हुआ रहेगा, इसलिए आपको सावधानी बरतनी होगी और सभी का स्वास्थ्य का ध्यान आपको देना होगा। सारी बातें क्लियर हो गई, कहाँ आपको लाभ मिलेगा और कहाँ आपको सावधान रहना चाहिए। अब चलिए जानते हैं क्या उपाय करना चाहिए इन सभी परेशानियों से बचने के लिए और अपने भविष्य में आगे बढ़ने के लिए। अपनी मेहनत और बिजनेस व्यापार के साथ साथ हमें भगवान का साथ भी ज़रूरी होता है। जब तक भगवान साथ नहीं देते तब तक हमारा काम पूरा नहीं होता है और जब तक हम मेहनत नहीं करते हैं तब भी हमारा काम पूरा नहीं होता है, इसलिए दोनों ज़रूरी है। तो आप इस उपाय को करें और भगवान से प्रार्थना करें, इन सभी परेशानियों से आपको छुटकारा ज़रूर मिलेगा और आप अपने भविष्य में आगे ज़रूर बढ़ेंगे।
क्या उपाय करना चाहिए धनु राशि वाले जातकों को? आपको एक अच्छी सी गुणवत्ता वाला पीला पुखराज रत्न गुरुवार के दिन सोने की मुंद्रिका में जड़वाकर अपनी तर्जनी उंगली में धारण करना चाहिए। राहु के दुष्प्रभाव को दूर करने के लिए बुधवार के दिन किसी उद्यान में नाग केसर का पौधा लगाएं। प्रतिदिन अपने मस्तक पर हल्दी अथवा पीले चंदन या केसर का तिलक लगाएं। गुरुवार के दिन पीपल का वृक्ष लगाएं और उसमें जल चढ़ाएं। अगर आप करना चाहते हैं तो इन सभी उपायों को करें, भगवान से प्रार्थना करें, आपकी जो भी परेशानी है उस परेशानी का हल बहुत जल्द निकलेगा और आप अपने जीवन में आगे जरूर बढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा। इनकी कृपा पाने के लिए फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।